अधा एंजाइम हान नेक्स्ट बायो मॉलेक्यूल अपन श्टडि करना रहो अधा एंजाइम है लिविंग ओर्गनिसम मद यस्ते लिविंग ओर्गनिसम मझे प्लाइंट्स, अनिमल्स और एनी लिविंग सिस्टेम जा लिविंग सिस्टेम ततत तेंचा सेल मधे अश्य कैमिकल कंपॉण्स ततत नहीं प्रोटीन साच connections ततत जे तेंचा बोडी मधे चालना रहे जाए कैमिकल रेक्शन साय तनना केतलाइज करने से काम करता सतत तो अश्या chemical compounds दो आपन काय मनतास्तो enzymes मनतास्तो enzymes are defined as a bio catalyst enzyme आपन काय मनतास्तो biocatalyst एंकी नहीं produced by the living cell जे living cell मदे थैयर होतास्ता एँ नो यह catalyst अस्तात living cell मदे produce होतास which catalyze many biological reactions any biochemical reactions in animals and plant body are called as enzymes enzyme basically biocatalyst है produced by the living cell which catalyze many biochemical reactions in animals and plant's body are called as enzymes तनना सापन काय मन तो biocatalyst ला enzymes अता ही जोड़े ही enzymes सस्तात ही enzyme नथिंग बड़ प्रोटीन ससस्तात अपलेलम आई ती है की वेरी लाज नंबर ओप केमिकल रेक्शन सार टेकन इन आई बड़ी जसा अपले डिजेशन है है के नहीं तर अपले बड़ी मदे जी कई प्रोसेस गड़तात जोड़े कई केमिकल रेक्शन गड़ून राएलेला है तो naturally that process is carried out by using the biocatalyst such as enzymes there are very large number of chemical reactions occur in our body मैस बड़ी मदे से मिलिए से खैटात हुट चाली प्रोसे निए सग्छी नेखेशन है अपले बड़ी मेन से मिलिए सार कारेशन आई खैटात है विषिश्त गड़ी प्रली प्रड़ी परकट्राइ सार्डी प्रडी कर उतरा autor एंजय कोंत्या नजय एंजय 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 ला ओर करता अपले बोड़ी मधे 37 डिग्री टेम्परेचर ला हें अप्टीमम एपिसीएंसी धाको तर्था यानसो सोताचा जी एफिसीएंसी एथी 100 परसेंट असते And at the pH of, अपले blood सा pH अज तो 7.4, या pH ला, आनि at 30 degree, 37 degree Celsius, it act as a efficiency is 100%, तो खुब सांगला प्रकारे वर्क करतो, at high temperature and different pH, the enzymes work differently, बरेवर है, अथा अपले ला माईधी असले पाईजे काई एक्जाम्पल अशा है, जसे insulin आए, अपले body मदे, एनजाइम सिक्रीटेड बाई पैंक्रियास, अपले जे पैंक्रियास आए, पैंक्रियास सेल, तान चामधून insulin नावाचे एनजाइम सिक्रीट होते, विच गंट्रोल दा बलड शुगर लेवल, जे अपले बलड मदे जे शुगर है, ताले डिकंपोस करते, आनि ताची लेव कई लेवल जि करते हों, को करते हैं, अपले जे इंजाइम सेल, विच गंट्रोल दा बलड शुगर लेवल, जे अंजाइम करते, अपले जे आनिसुगर नावाचे एनजाइम सिक्रीए पंक्रियास, अपले लेवल साल प equilibrium, अपले एनजाइम नावाचे नंजाइम असो, which hydrolyze the starch अपले बॉडी मदे जे food material है तेला हैड्रोलाइज करा से काम करते ते वरवर है अशक्र करे मन जे enzymes अपले बॉडी मदे सरवात महतवाची रोल करते सता कि अपले बॉडी मदे चालनारे जोड़ा ही biochemical reactions है ते catalyze करा से काम करते अनि ही catalyze कुंते टेंपरेचर ले करता थे 37 degree celsius temperature ले and the pH of 7.4 7.4 या pH ला almost all enzymes are globular proteins spherical की वाँ water soluble असता थे almost all enzymes जेवडी कई enzymes असता थे globular proteins असता प्रोटीन सा थे globular proteins chemically enzymes are proteins actually chemically enzyme ही protein है बरवर है अनि अपले लामाई थे हैं कि enzymes are very specific for the particular reactions and for the particular substrate अतर जा enzyme सा function जे आहे तेज तेफ रोल करते जसे आपले chemistry चा reaction असता ते खान दा catalyst या ही reaction मदे catalyze काम करते दुसरा ही reaction मदे catalyze काम करते पन enzyme तसा नसतो enzyme असा catalyst असतो कि जे particular reaction साथी for a particular substrate सोबत असतो combine हुँँ, catalyze का रोल करते अनि मनों enzymes are very specific ते खुप specific असता for a particular reactions फक्त particular reactions ला catalyze करते असता at a particular substrate particular substrate सोबत combine हुँँ दुसरा सोबत combine हुँँ तो catalyze का रोल करना र नहीं बरवर है तेचा मदे enzymes are very specific next step लेला लक्षा ताला पाएजे कि अपन एंजाइम ची जे नावा दितास्तो तो ही कशा प्रकारे दितास्तो बगलक्षा टिवाचा इंट्रेस्टिंग है एंजाइम ची नावा दितास्तो अपन they are generally named after the compound or class जे compounds पसुंतो अपन तेचा कन्वरशन करतास्तो जे नावा दिले जातास्तो तेचा कमपउंचे नावा आउन तेचा नाव दिले जातास्ते with the ending suffix तेचा शेवटी अपन काय लावतास्तो A-S-E असा suffix लावतास्तो जसा मितुमाला सांगतो जसे noteimizеле बडभर है की नहीं एकानदा माल्टोज सा गन्वरशन अपन क्शद करतास्तो तोriciaуш मते तो माल्टोजस सा ग्ल्कोज मते कन्वरड करतास्तो तोसले मुलो यह अश्ब्स्टन चा नावा हुनस्या एंजइन से नावस्ते बगलग सठ आवास्वाраш असे जर विचारला था काया संग साल? माल्टेज, कुंते एंजाइम में केला जाते? माल्टेज, ए यह सी असा सफिक्स लाओ तू, सफिक्स मंझे शेउटी लाओने सपोज, यूरिया चा कन्वर्शन, यूरिया चा कन्वर्शन, कार्बन डायोकसाइड आनी वाटर मदे जर करना रहा एंजाइम असेल, तो कुंता मंसाल तुमी? यूरिया चा कन्वर्शन, का यूरिया चा कर कला की की नावओन का इंजारा घेलालासत हुरा शुकरोज़ łूच्छेल तरा नावाँ पर्की नोच्य का इदा और और दो जीक संसर्धानलास हुरुटोज चेयर के प्रूटोज के साथा जंट रहा या सुप्रोज हर अशर प्रकारें तो इस इस नेम गिवन फॉर थे एंजाइम्स बाइ युजिंग असफिक्स A-S-E वरवर है अनि मनुन हे जे एंजाइम्स नाव अस्ताथ हे नाव कर्शे देले जात वस्ते है अपलेल समाजले पायचे यार जन्रेली नेम अप्तर दे कंपाउंड और क्लास ऑपकमै। जा कंपाउंड साथि तेव अपुर उंडायो तया कंपाउंड चे नवां उं ते नव ते ले जाते है किवग्वा जे कंपाउंड चे आपन कन्नीर ररशन कर सबंचा करम जाईलो रकारायो जाओंड край्तायो थे डाउन्ड यीुए एंजाइम्स अएंड अनिजा catalyze hydrolysis of maltose into glucose जसे maltose ग्लुकोज मदे conversion हुन रहेल अनि मनुन या conversion या substance नावा हुन अपन यांचा नाव का एठेवला maltase आपने अश्या प्रकार है similarly एक दुसरे ही आए नावाचा जो प्रकार आपन दे नाराओ यांचा जे नाव देतास तो हे टैंची जी कुन की प्रोसेस करते, oxidations करते का reductions करते ये चाहुनाज oxidase अनि reductase enzyme मनुन अपन अपन अनातास तो सम ताइम्स enzyme अलसो नेम अपन दे रहेक्शन कदी-कदी आपन enzymes नाव टैंचा रहेक्शन मदे तो कसा यूज के ला जातास ते ते रहेक्शन मदे तो कसा यूज के ला जातास ते तैंचा नावाउन सुद्धा दी ला जातास ते ओर एंजाम्पल the enzymes which catalyze the oxidation जे enzyme काय करता oxidations reactions catalyze करता जे enzymes oxidizing catalyst मनुन अन्यक्ट होतास ता enzymes which catalyze the oxidation one of the substance and simultaneously reductions अनि तैचा reduction सुद्धा तो करतासे of another substance दूसरा substance रिदक्शन करना रहे एकाचा oxidation जाला तो दूसरा रिदक्शन होना रहे for example enzymes which catalyze the oxidation of one substance जे enzyme एका substance रिदक्शन करना रहे and simultaneously reduction of another substance आर नेम एज oxydo reductase enzyme अपन काय मन तो ते ला oxydo reductase enzyme समरले लग्शा तला मन जेज एकाचा तो oxidations करून रहेला आनि दूसराचा simultaneously reductions करून रहेला मनून तैचा नावाउन नहीं तैचा रिदक्शन चा नावाउन सुद्धा अपन तैचा नावादी उशक्तो oxydo reductase enzymes मनून तो भी बोईलाजी मदे पाता एकी नहीं maltase, enzyme, oxydo reductase अशा प्रकार ची नावाजा एकता तो ते आर दे नेम अप enzymes अनि दे नेम on the basis of देर रियक्शन ओकर जेती रियक्शन करता त्या प्रकार यापन तैचा नाव देता स्लो समली लक्षातलका मनची तया ची दोन प्रकार ची नावासता एकतı नेम अप दे कमपाउद और क्लास अप प कमपाउद देट विच वर्क जा कमपाउद सा अपन कन्वर्शन करुन रहे लो जा कमपाउद मदे हे enzyme वापुरून रहे लो तया compound नवा उनस तया enzymes नवा दिले जाता थे by ending the suffix A-S-E similarly, sometime enzymes are named after the reactions where they are used जा reaction मजे जश्या प्रकार यूस हुन रहे ले तया नवा आपन तया नवा दिले for example, the enzymes which catalyze the oxidation of one substance and reduction, simultaneously reduction of other substance such type of enzymes are named as oxido-reductase enzyme this is the assisting for nomenclature for example, the enzymes are used as a urease कै मनता तुम्ही? urease enzyme असा मनता स्ता सम्झुन रहे ला? तर अश्या प्रकार ही टेक्निकली यांचे नाव दिले जाता स्ते इतपर इंता सर्वन चे लक्षा ताल असे name of the enzymes ending of the name is A-S-E तया सर्वन चे एंजाइम चे नावा चे उठीका यास्ते A-S-E असा वर्ड अस्ते सपिक्स अस्ते ठीक है? बगात अलक्षठे वाच्छे तर जनांतर mechanism of enzyme action आता enzyme करतात का है? ही catalyze करतात मनजे का है करतात? अपले लमाईती है कि जसे एकांधी chemical reactions घड़त असेल तो ये chemical reactions मदे एकांधी reactions लोका आस्ते करन्ते ची activation energy सपोज आ reactant आहे आनि हाँ जो प्रोड़क्त मदे convert होतास्तो बरवर है तो त्यावलेस त्या प्रोड़क्त मदे convert होने साथी या reactant ला लागनारी energy कहला मनातास्तो आपन activation energy तो catalyst का है करतातात? या activation energy activation energy low करतात तेच reactant आहे बगा लक्षटे वादसा है पन ती reaction चा activation energy lower करताता काम कोन करतास्ते catalyst करतास्ते समर्ले लक्षटा आलो आनि मनुनास mechanism of enzyme action ही कुप महत वाच्या की enzyme निमका पले reaction चा rate कसा वाडो तत ही सांगत लेला है बगा लक्षटे वादसा है तर enzymes are needed only in small quantity एक्दम कमी प्रमानात आपन enzyme वापरतास्तो for progress of reactions similar to the action of chemical catalyst जस आपन एखंदया reaction मदे chemical catalyst वापरतो तस आज enzymes उद्धा एक्दम कमी प्रमानात वापरतास्तो आपन जी कमी प्रमानात यूज होतास्ते enzymes are said to reduce the magnitude of activation energy enzyme काय करता reaction ची activation energy कमी करतास्ता for example एक एक्जाम्पल सम्धाउन सांक्त में तो मला तो यहन्चे activation energy कमी करतात मझे नेम का काय करतात बगालग शत्थे वाद सा है एक एक्जाम्पल अपन ग्यू तस आपन hydrolysis of shukroze क्यू एक मिनिट हा आपन hydrolysis of shukroze क्यू तो शukroze है जर आपन केला तो naturally यह शukroze है hydrolysis केला नंतर सरवन्ना माईती है शukroze मंजे disaccharides आनि शukroze जर आपन hydrolysis केला अतर शukroze यह enzyme चा प्रजेंस मदे ना तर शukroze यह नावचे enzymes मदे शukroze तते activation energy लोईर करता पहले अपन absence of shukroze करू आनि अपनला glucose आनि फ्रुक्टोze तयार होता स्ते है माईती है reactions मदे इत पर हिंता सरवन्न चड़ो क्याता है आता बगा actually जवा reactions करतो तो है hydrolysis reactions असेल तो है पहले अपनला शukroze आ है आनि हाँ शukroze जवा glucose आनि फ्रुक्टोज मदे convert होता स्ते glucose आनि फ्रुक्टोज मदे without catalyst तो यह ची activation energy किती लागते यह reactant ले product मदे convert होने साथी transition state मदे जाने साथी energy लागते ती अस्ते 6.22 kJ per mole यह उड़ी energy लागते without catalyst without catalyst आनि आपन जरा ता काय केला catalyst add केला इकते काय केला catalyst add केला catalyst add केला ता हाद जो शुक्रोज आहे यह शुक्रोज आए activation energy glucose आनि फ्रुक्टोज मदे convert होने साथी glucose आनि फ्रुक्टोज मदे convert होने साथी एकदम कमी लागते ती अपने इकत्क खाय आद केला enzymes that is 2.15 kJ per mole energy cone enzymes just like the chemical catalyst this is a chemical catalyst karta tasa say enzyme sudda karta and that's why they increase the rate of reactions one of the reactions are rate what other stuff and even on asha prakare upon catalyst actually tension mechanism the kai karta small quantity of catalyst are needed for the reactions to be carried out enzymes are reduce the magnitude of activation energy for example when we hydrolyze the sucrose into glucose and fructose without catalyst 6.22 kilojoule per mole energy are required but when same reaction is carried out in the presence of sucrose enzymes there is reaction upon sucrose enzymes medically that they lower down the activation energy even kiti lower karta bagate 2.15 kilojoule per mole and that's why they suddenly increase the reactions rate by lower down the activation energy this is the role of catalyst enzymes in the chemical reactions okay the channel that apple and see mechanism actual mechanism of the key lock mode mechanism samsung gates answer bagalak shakti what's saying the mechanism of enzyme catalysis action of enzymes on substrates is this described as a key lock mechanism at the other the particular particular chabi particular koolpalas laghti like the such particular enzyme particular substrate so bad that's combine who shakte that is size to do the changes sale that to the substrate so bad combine hoon are 9, just like the key and lock mechanism समरले लक्षा ताला for example, जबस आपने एक एंजाइम गितला, इते तुम्चे डाइगराम मदे दिसते, हावाला एक एंजाइम आहे, याँ एंजाइम ची active side है active side मनजे जावर जा substance ते conversions करना रहे, तो substance ते एक्टिव साइड वर काई होना रहे attach होना रहे हाजो substance आएजी, size एक fix असली पाईजे याँचे मदे थोड़ा ही जरी change से बगालक्षाटे बाद से, तो दे आर not actually fit into this activated side and that's why just like the key and lock तो याला ऐसा mechanism मदे आपन सांगना रहा हूँ, इत परें तो सर्वांचे डोके ताल असे, है कि ने according to the enzyme has a active side on its surface आपने लमाई थी है कि जो enzyme असते तेंचा surface और active side असते, जच और तो substrate zone काई होता सतो attach होता सतो, तेला active side मनाता सता, जीत ते substance और conversion दूसरा substance मदे convert करता सते that side on the enzymes are called as active side accordingly the enzyme has a active side on its surface, तेचा surface और active side असते, अनि या active side और, a substance molecule can attach on its active sides ते active side और जाँ substance molecule काय होता, अटच होता सता, only if it has a right size and shape जरक तेचा, fix size और shape असते, मनुंत enzymes are specific for the specific substrate the specific substrate that is specific as that enzyme just like the lock and key mechanism अला लक्षा, बगा, बगा, once the active side, the substance is to be held in correct orientations to react and the formation of product of the reactions जर तेच्ट साइड और अपले substance एक तेच्ट साइड और और तेच्ट साइड और जर काय जाले, react जाले and form the product तरस्ते product मदे convert होती अपगा रियक्षाण otherwise that is not occur एके नहीं और सेहीं इंट्रेस्टिंग है the product लिव दे अक्टिव साइड अनि प्रोड़क्ट जवा अक्टिव साइड ला पुन्ना सुडून दी अपले थर्ड स्टेज मदे तुमा ला दिस्ते अपले प्रोड़क्ट तेयर जाला अनि तो प्रोड़क्ट जसा ही या साइड मदू निंगुन साइड एके ने the enzyme is then ready to act as a catalyst again तो पुन्ना अपला active side free करते and again the specific size and shape substrate are attack on the active side to convert into the product just like the specific key needed to open the specific lock एके ने समदल मी काय मतला है ते अशा परकारे अता बगा ही जेवा करता अपन the formation of enzyme substrate complex has very low activation energy अनि जेवा ही complex बनते यांसा तो ही complex तेयर जालावर यांची activation energy low activation energy तेयर होते अनि due to the low activation energy rate of reaction become faster ते reactions रे तेक दम fast हंगा तस्ते this is how the rate of reaction is very high अनि तेचम enzymes जेवा substrates बद कंबाई होता ते लोड़ दा अच्टिवेशन energy and the rate of reactions is very high in this way the lock and key mechanism of enzymes are there अला लक्षा सर्वान चाहे अशा प्रकरे आपन यांसा mechanism सम्जून गेतला आथा mechanism जाले नंतर आपन कई यांचे आथा some enzymes are so efficient that one enzyme molecule can catalyze the reaction of 10,000 substrate molecule in one second बगा लक्षा ठेवा इतकी efficiency जेशते काई enzyme जी कि ते एका second अमदे 10,000 substrate ला काय करता catalyze करता मझे इतकी efficiency catalyze जेशते that's why they undergo very faster reactions ते कुप fast reactions करता स्ता अलो लक्षा बगा ते चनंतर अपलेला सम्जून गेचा है कि अथा ये जे industrial application सम्जून गेचा है ते industrially अपन बरेशे जे enzymes है है artificially organism मदून extract करून industrially अपन यांचा यूज करून रहे लेलाओ बगा industrially अपन या chemical compound सा यूज करना रहो in many industrial process जोड़का या इंडस्टियल प्रोसेस है specific reactions are carried out by using specific enzymes बरेश्य इंडस्टियल प्रोसेस मदे अपन specific reaction है specific enzyme चा प्रजेंस मदे carried out करता स्तो extracting from the organism अथा ये खंदे living organism ते मदून ते enzyme अपन extract करतो अनि industry मदे specific reactions carried out करने साथी तांसा बापर करतो and also by use of new enzymes made using genetic engineering अथा अपनला माहिती है biotechnology चा नू सार अपन नवीन नवीन enzymes काय करू शकलो यू मजे तयार करू शकतो biogenetic engineering genetic engineering नू सार बरेवर है some example of industrial applications of enzyme catalyst are काई industrial application जे enzyme चाहे catalysis करने चे ते दिली ले है conversion of glucose to sweet testing fructose अथा जे glucose असते ता glucose ची टेस्ट एगड़म गोड़न असते ता तेला अपन fructose मदे convert कराईचा असते which using the glucose isomerase glucose isomerase नावाचा enzyme सापन बनो तो अनि हा glucose isomerase enzyme काय करतो या glucose ला sweet testing fructose मदे convert करता है अपना अपना पाउन ग्यूग अपना ही चाप्टर क्लियर हुन जाते बगा लग्ष अथे बाद साहे denaturation of proteins denaturation तो एक पॉइंट रहेला होता denaturation of protein काय होता है denaturation ऑरीजिनल जे प्रोटीन्स असतो या पर डूटीन्स लैइक definite shape असतो अपन जरे एग्स घेतला तो जवा ते एग्स ओरिजिनल कंडिशन मद यस्ते इट प्रोदूस द लाइफ तेचा मदून असा जीवन त पिलू निंगते है कि नहीं पन तेच एग्स अर अपन काया केला बॉल केला अन किति कही डिवस थेवला तो दे दो नोट प्रोदूस अल अरव्स ऑन प्रोदूस यह जान थे यह जिए संट लगीन थेसेर जीवर्णाट नियुल थेच एग्स परोदूस जीओ देच कि यह जाया चाले में तेच्च जए अरशित प्रोदूस जीवर निस्जी अंड भीजिड परोपर्टिट एपूस प्रोदिय थैपिसि कल अन प pH of that protein, it's called as denaturation, ते फिनॉमेनल अखाय मनता, denaturation, बगा, denaturation अपन काय कर, कसा करता स्तो, कि denaturation is brought by hitting the proteins with alcohol, adding the concentrated inorganic acids, ते चामादे pH change करू, ते ते नाचुरेशन हू शक्ते, by salt of heavy metals, heavy metal चे salt अकुन अपन denaturation करू जह और जीनल ठ प्रूटीन चे physical अनि ब्योजिकल प्रपर्टी है जे चेंश होतील, without changing the compositions, जह चेनिकल फरमुला न बदलता, तेन चे ब्योजिकल अनि प्रेसिकल अनि प्रूपर्टी चेंश होतील, that phenomenon is called as denaturation, and that is brought by using hitting the proteins in alcohol, by adding the concentrated inorganic acid in them, and by adding the salt of metals, heavy metals for example, denaturation protein gain easily precipitate the proteins hitting easily precipitate it is the irreversible change एगदा तो चेंग जाला कि डबल तो रिवर्स हूँ शकत ना है and this process is called as denaturation of protein denaturation uncoiled protein तो प्रोटीन ला काय वेल तो uncoiled वेल जे तेसी जे original coiling जाला है जे चमगटचि जा प्रोटीन आपी छ चाम आज़ा specific biological and physical properties होती आणी टे जरा uncoil जाला जे ते चे जे प्रोटी काय हों जाइल, चेंग हों जाई denaturation, uncoil the protein and destroy the shape and thus loose the characteristic biological activity आणी मनुन तया enzyme ची sabi, तया protein ची biological activity का एवन जाई चेंज हो जाई तानि हें जी करतास तो आपन तो जासे boiling of eggs coagulated eggs white जासे eggs ला boil के ला तेही denaturation of protein जासे example है conversion of milk into the curd milk से conversion curd मदे करतापन तेही कशासे example है denaturation of protein जासे example